भाजबा सरकार में सत्ता में आने से पहले सभी के सर पर पक्की छट देने का वादा किया था और ऐसे में सरकार की ये आवास योजना काफी सुर्ख्यों में रही कभी अपातों को आवास देना तो कभी आवास के नाम पर धनुगाही के नाम पर तो कभी सरकार अपने वादे पर खरी भी उतरी लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सरकार के विकास के काम में व्यवधान डाल रहे हैं ताजा मामला सिधार्त नगर जिले की दुमरिया तहसील के नगरपंचायत पढ़नी चाफा टोला के बंगवा नानकार की है जहां पर एक व्यक्ति के द्वारा आवास के नाम पर अधिकारियों द्वारा धनुगाही का मामला सामने आए था वही अब इस मामले को लेकर पातरला भारतियों ने बताया कि आवास के नाम पर लोगों से एक भी रुपए नहीं लिये गए पातरला भारतियों ने ये भी बताया कि व्यक्ति अक्सर गाउं में जाकर सरकार की योजनाओं में बांधा डालने का काम करता है लाभार्थियों का कहना है कि इसकी शिकार जब्मिदार अधिकारियों से भी की गई है वही सभी चाहते हैं कि इसके खिलाफ कारवाई हो वही सरकार के आवासी योजना के अंतरगरत लाभ पाने वाले लोगों का कहना है कि आवास यूज ना आई तो हमें खुशी मिली कि हम लोग भी अपके मकान में रह सकेंगे हम अपने आवास का निर्मान कारी करवा रहे हैं लेकिन गाउं के ही वेक्ति के द्वारा सरकारी काम में बाधा डालने का काम किया जा रहा है जिसके उपर सक्त से सक्त कारवाई की जानी शाहिए वह इस मामले को लेकर जे इए मनोज कुमार से जब बात की गई तो उनका साफतार पर कहना था कि आवास के नाम पर धनुगाही की बाद गलत है और अगर ऐसा कोई कह रहा है तो गलत कह रहा है विरा 24 यूज के लिए सिधारत नगर से समाधाता नियमतु लगाही की बढ़नी चाफाक में जिसे गिजीला पंचायत के रहने वाले हैं बंगवान आंकार पेटा हमको आवास मिला है प्रजार मंतरी जो जिना से आवास मिला है और ये सतीर दीवेली जो है कि मतला हम से आवास लिए खृष लिया गया है तो हमksे कुछ भी नहीं पैसलिया गया है हम एक पैसा नहीं दिया ना कोई मांगा है हमके पैसा और ये ऐसे कहा रहा कि बोलो अब हम कैसे बढ़नी ज़वे जैँए तो ओ नहीं को पर देव Dáak हमारे भाई साहीब तो वो नेतागीरी कर रहे हैं अपने समस्या के लेकि कुछ हम को भी मिला है फाइदा हो जाए हमारा परद्धान मंतरी उजना से हम आवास के पातर थे आज तक पंदरा बीस साल पचीस साल हो गया हम इस गाव में पत्ते हैं लेकिन हमको परद्धानी के तौर पर आज तक इंदरा आवास भी नहीं मिला नाम सत्तिपाल वर्मा है मैं नगर मचल बलनी चाफा तोला बंको अनांकर का मिलासी हूं सर मुझे पधान मंतरी रोजियार रोजिना के तहट मेला भारती था मुझे आवास मिला और सर मैं आवास का पैसा निकाला जो भी पैसा मुझे मिला अपने कार में लगाया लेकिन कुछ संपरदाय तक तो के लोग ऐसे हैं सर की जो बिला वज़ा सभी लोगों के उपर यह आरूप लगा रहे हैं कि पैसे का गृव्योग किया जा रहा है को लोग पात्र नहीं है अपात्र है तिस्षी में सर्थ हम लोग गरीप परिवार से हैं परदान मंतरी जी का जो शुभी होजना हम लोगों के पास तक आया हम उनके बहुत शुकर ग करवाई कि जाए और हम लोग पात रहें सर गरीब प्रिवार से हैं मज़्गूरी पेशा है ड्रैबिन करके मैं इतना जिवन यापन कर रहा हूं